नमस्कार दर्शकों, मैं रतीश गुप्ता एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दर्शकों, आज महाराजा हरि सिंह जी का जन्मदिन है। जी हाँ, ये वही महाराजा हरि सिंह जी हैं जिन्होंने रियासत को एक स्पेशल स्टेटस दिलाया। जी हाँ, जिन्होंने भारत देश के साथ विलय करवाया। जी हाँ, इन्होंने इक्वलिटी को बढ़ावा दिया। जी हाँ, इन्होंने मंदिरों के रास्ते खोले। इन्होंने प्राइमरी एजुकेशन जो है उसको कंपलसरी बनाया। इनकी जितनी बात की जाए उतनी कम है। जी हाँ, इन्हीं महाराजा हरि सिंह जी का जन्मदिन है। लेकिन आज भी हम देख रहे हैं कि महाराजा हरि सिंह जी को वो पोजीशन नहीं मिल पा रही है, वो रिकग्नाइजेशन नहीं मिल पा रही है जिसके वो हकदार हैं। आइए आज उनके जन्मदिन पर यही जानने का प्रयास करते हैं कि क्या आने वाले समय में क्या उनको वही रिकग्नाइजेशन मिल पाएगी जिसके वो हकदार हैं। इस वक्त मेरे साथ हैं अभिषेक जसरोटिया जी, आइए उनसे बात करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी।
अभिषेक जी, आज महाराजा हरि सिंह जी का जन्मदिन है। हम धूमधाम से तो मना रहे हैं, हर साल मनाते हैं, लेकिन वो पोजीशन, वो रिकग्नाइजेशन नहीं हम दिला पा रहे हैं उन्हें जिनके वो हकदार हैं। क्या कहना चाहेंगे?
देखें जी, मुझे लगता है कि इसके अंदर हम लोग इस दिन को तो रिकॉग्नाइज़ करें ही, क्योंकि कहीं ना कहीं महाराजा साहब के इस दिन को अगर नहीं मनाना या कुछ ऐसा नहीं करने के पीछे वो सियासत कहाँ से चलती रही वो आप लोग जानते हैं। तो कहीं ना कहीं कश्मीर वालों ने हमेशा Jammu को कुचलने की कोशिश की, वैसा ही उन्होंने षड्यंत्र महाराजा साहब के समय पर भी लगाया था। अगर आपको याद होगा, जब गोल मेज कॉन्फ्रेंस में सबसे पहले महाराजा साहब ने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे हिंदुस्तान की आज़ादी की बात की, उसके बाद अंग्रेज़ों को मिर्ची लग गई, उन्होंने महाराजा साहब के साथ षड्यंत्र लगाना शुरू कर दिया। उसी षड्यंत्र का पात्र बन गए शेख अब्दुल्ला जी, उसी षड्यंत्र में शेख अब्दुल्ला जी ने अंग्रेज़ों के साथ हाथ मिला लिया। इसी कारण महाराजा जी को यहाँ से उन्होंने इस तरह के हालात पैदा कर दिए कि महाराजा साहब को आखिरी समय अपना कहाँ पर बिताना पड़ा वो आपको पता ही है। तो मुझे लगता है जो जो यहाँ पर कश्मीर वालों ने हमेशा महाराजा साहब के नाम को अगर आप देखें उनको हमेशा दबाने की और उन्होंने कोशिश की है। आज भी देख लीजिए, इतने अगर महाराजा साहब के स्टैचू खड़े हैं, किसी भी कश्मीरी नेता का आपको नीचे नाम नज़र नहीं आएगा। लेकिन ये कभी भी हमारे Jammu के लोग भी कई नेता उनके साथ मिलकर बैठे रहे सरकार में, लेकिन आज तक किसी ने इस चीज़ की बात नहीं कही। यानी कि हमारे महाराजा को रिकॉग्नाइज़ करना उनके लिए पता नहीं क्या बात थी, क्यों नहीं रिकॉग्नाइज़ करते थे, क्यों? क्योंकि इस इंसान ने हिंदुस्तान के साथ विलय कराया था। तो वो जो मैंटेलिटी थी उसके खिलाफ अगर कोई खड़ा था तो महाराजा हरि सिंह खड़े थे।
बड़े ही पूजनीय इस स्टेज के लिए, इस स्टेट के लिए, Jammu Kashmir के लिए रहे हैं। अगर आप पुराने लोगों से बात करें तो वो महाराजा को हमेशा महाराजा को एक भगवान का दर्जा दिया जाता था। और महाराजा जो हरि सिंह थे वो वाकई जो डोगरा डायनेस्टी में जितने भी राजा हुए हैं, सब ने डुगर देश के लिए, Jammu Kashmir के लिए बहुत बड़ा काम किया है। तो वो एक महान शख्सियत थे, उनके बारे में मैं जितना बोलूँ उतना कम है। आज उनका Jammu Kashmir उनका जन्मदिन मना रहा है। उनका जन्मदिन जो है वो नेशनल लेवल पे मनाने की ज़रूरत है। हम तो Jammu के लोग, Jammu में जो लोग आए, जो सरकारें आई, बदकिस्मती से उन्होंने महाराजा को वो स्थान नहीं दिया, वो इज्जत नहीं दी जिसके वो हकदार हैं। महाराजा की वजह से ही आज ये जो है ये खुशहाल है। अगर हम अगर लोग देखें, नई जनरेशन को मैं बताना चाहता हूँ, पुराने शहर की जो सड़कें हैं वो महाराजा के समय की बनी हुई हैं, किसी सरकार ने नहीं बनाई है। महाराजा ने ही सड़कें बनाई थी, महाराजा के ही बनी हुई है। जिस सड़क पे मैं खड़ा हूँ ये महाराजा के टाइम की ही बनी हुई सड़क है। तो ये आज महाराजा को वो इज्जत देने की ज़रूरत है, उनको वो उनके उस नाम को, उस जो उनका रोल था, उस रोल को ऊंचा उठाने की ज़रूरत है। और उसके लिए सिर्फ स्टेट के लोगों की नहीं, ये नेशनल लेवल के, वो नेशनल लेवल के हीरो थे। उन्होंने उस दौरान, हालांकि उनकी पचहत्तर परसेंट जो रियाया थी, जो उनकी प्रजा थी, जो लोग थे, वो मुस्लिम कम्युनिटी से थे। एक हिंदू राजा होने के बावजूद भी उन्होंने उस तरह उस हाल को जो था उन्होंने उसको बनाए रखा, उन्होंने उसको गिरने नहीं दिया। उन्होंने देश के साथ, बिल्कुल हिंदुस्तान के साथ मिलके उन्होंने वो सिस्टम ऐसा चलाया कि उनकी प्रजा को कोई नुकसान ना हो।
आपका नाम क्या है?
मुकेश सिंह।
मुकेश जी, आज महाराजा हरि सिंह जी का जन्मदिन है, उनकी जीवनी से क्या शिक्षा मिलती है?
देखिए, सबसे बड़ी जीवन से उनसे ये शिक्षा मिली कि उन्होंने हमें आज इतने गर्व से हम जो हिंदुस्तानी कहलाते हैं ना, ये महाराजा हरि सिंह जी की ही then है। वो अलग बात है कि आज कई पार्टियां आई, कईयों ने इसको मुद्दा बनाया, लेकिन जब बारी आती है छुट्टी की तो ये लोग मुकर जाते हैं। यहाँ तो ये चाहते हैं कि अगली बार भी हम इस मुद्दे को उठाएं, इसीलिए इसको डिले किया जा रहा है। हमारी राजपूत, बीइंग ए राजपूत और बीइंग ए डोगरा, हमारी एक मांग सात आठ साल दस साल से, क्या मैं कहता हूँ कि जो हमारे पूर्वज थे वो भी इस मांग को लेके लेके चाहे वो दुनिया से चले गए, लेकिन पहले तो हम मानते थे कि ये पार्टियां हैं जो हमारे डोगरों के लिए नहीं सोचती हैं। आज का जो टाइम चल रहा है उस मुताबिक अगर बीजेपी हमारी एक बड़ी अच्छी हिंदू पार्टी, अपने आप को हिंदू पार्टी कहते हैं, लेकिन जब महाराजा हरि सिंह जी बात आती है वो भी अपने पता नहीं उनको क्या कौन सा सांप सूझ जाता है। मंत्री रहे तब भी उन्होंने बहुत सारे वादे किए, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाए। आज हम इतने, मैं कहता हूँ इस खुशी के मौके में हमें रोष भी है कि इन लोगों ने आज तक उस तेईस सितंबर की छुट्टी डिक्लेयर नहीं की हुई है।
उनकी वर्किंग जो थी ना वो किसी वक्त थी जब मैं, मैं भी उतनी उम्र का नहीं, आज बेशक मैं इस समय सत्तर साल की उम्र का हूँ, मगर महाराजा का महाराजा का दौर जो है वो महाराजा का दौर है, वो सुन सुनाई में आता है। जो जितना अच्छा दौर था वो वो आने फिर से नहीं आ सकता है।
उन्होंने भारत देश के साथ विलय करवाया था, भारत देश के साथ मिलाया था। आज भारत देश जो है महाराजा को याद रख रहा है।
वो भारत देश है अब आजकल इसको बिल्कुल याद नहीं कर रहा है, बिल्कुल उनकी यादाश्त के लिए इनके नाम पे छुट्टी तक नहीं मनाई जा रही। ये हमारे स्टेट में छुट्टी होनी चाहिए। यहाँ जिस जो अब बने थे चीफ मिनिस्टर जो बुजुर्ग गुजर चुके हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के, ये दो जो चीज़ें उनके नाम की छुट्टी हो सकती है, शेख अब्दुल्ला के नाम की छुट्टी हो सकती है। जब महाराजा जिस स्टेट का गढ़ रखा था, जिस स्टेट को बनाया था, खरीदा खरीद के बनाया था, तो उनका कुछ नहीं।
आपसे ये जानना चाहेंगे, उनकी जो कंट्रीब्यूशन थी क्या उसको भारत देश याद रख पाया है, हमारी सरकार याद रख पाई है, उनकी रूलिंग को हम याद करते हैं?
ये थोड़ा सा हमें भी इस बात का बड़ा अफसोस है कि जिन लोगों के इतिहास रहे हैं, खासकर हमारे राजे महाराजाओं के, हमारी प्रशासन, हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि जनता की काफ़ी देर से डिमांड भी है कि हमारे महाराजा के जन्मदिन पर छुट्टी घोषित होनी चाहिए। मैं तो मैं प्रधानमंत्री मोदी जी से अपील करता हूं कि वो महाराजा जी के जो जितने अच्छे कार्य हैं उनको ना भूलकर उनके जन्मदिन पर छुट्टी घोषित करें। इससे जनता में बहुत अच्छा एक संदेश जाएगा।
मैं खुशी है कि पूरे Jammu प्रोविंस में आज ये उनका जन्मदिन मन रहा है। अलग अलग संगठन irrespective of caste, creed, religion ये दिन मना रहे हैं। सबसे बड़ी जो उनसे हमें सीख मिलती है वो है सेकुलरिज्म और डेमोक्रेसी की, और सभी कौमों, सभी जातों को साथ लेने में। आज की हम देख रहे हैं सरकारें कहीं ना कहीं फेल हो जाती हैं इस चीज़ में, मगर महाराजा हरि सिंह ने उस वक्त उस वक्त डेमोक्रेसी और सेकुलरिज्म को लागू किया जब पूरे हिंदुस्तान में इसमें कुछ नामो निशान नहीं था। पर Jammu के लोगों में धारणा थी और कहीं ना कहीं सच भी था कि यहाँ पे हमेशा कश्मीर सेंट्रिक सरकारें रही हैं। आज भी जो लोग जीत के गए हैं वो कश्मीर को देख रहे हैं, मगर भाजपा के पास एक मौका था, मौका था कि महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी करें और कहीं ना कहीं जो इतने सत्तर सालों से जो अन्याय हो रहा है उसको हम न्याय में बदलें, Jammu के लोगों की एस्पिरेशंस, Jammu के लोगों के सेंटिमेंट्स की रिस्पेक्ट करें, महाराजा हरि सिंह की रिस्पेक्ट करते हुए आज के दिन की छुट्टी करते। मगर मैं अफसोस से कहना पड़ रहा है भाजपा इस चीज़ में फेल हो चुकी है।
जी हाँ, महाराजा हरि सिंह जी की बात करें, वो डोगरा शासक के लास्ट कह सकते हैं हम कि लास्ट जो थे वो शासक थे। हालांकि नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में जो है उन्होंने पदभार संभाला था, उन्होंने कमान अपने हाथों में ली थी और उसके बाद उन्होंने काफ़ी रिफॉर्म्स लाए थे, काफ़ी अचीवमेंट्स जो है उन्होंने हासिल की थी और आज इसीलिए जो है लोग उनके नाम पर, उनके जन्मदिन पर जो है छुट्टी की मांग करते हैं, अवकाश की मांग करते हैं। हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे, नमस्कार।